हर साल लाखों भक्त माता वैश्णों देवी के दर्बार में माता टेकने जाते हैं लेकिन अब भक्त माता के दर्शनों के साथ साथ भगवान वेंकटेश्वर का भी आशिरवाद ले सकेंगे क्योंकि दक्षन भारत की तर्च पर जम्मू में बन रहा है भगवान वेंकटिश्वर का भवे मंदर तिरुपथी बालाजी भगवान वेंकटिश्वर का धां जिनकी महीमा अप्रमपार है जिनके दर्शन के लिए दुनिया की कोने कोने से लाखो भक्त तिरुमला की पहारियों पर पहुँचते हैं दक्षिन भारत में मौजूद बाला जी के इस पवित्र मंदर की तर्श पर अब जम्मू में भी तुरुपती बाला जी का भवी मंदर तयार होने जा रहा है मंदर निर्मान के लिए भूमी पूजन हो चुका है और 18 महीनों में मंदर बन कर तयार हो जाएगा दी है 40 साल की लीज जो है वो यहां पर मंदर टरस्ट को यहां पर दी गई है और अगर हम इस मंदर की बात करें तो यह पूरा मंदर जो है जो तिरुपती बाला जी का मंदर है उसी की तरस पर यहां पर बनाया जा रहा है और करीब इसमें 33 करोड रुपे का खर्चा जो है वो माना जा रहा है कि आलाकों की तादाद में माता वैश्योदेवी के दर्शन के लिए पहुँशने वाले भक्त जम्मू में बनाए जा रहे बाला जी के मंदर में बगवान वेंखटेश के दर्शन कर सकेंगे जमू से 10 किलो मीटर दूर सिधारा की मजीन इलाके में ये मंदर बनने जा रहा है जमू किश्मीर सरकार ने तुरुपती बालाजी मंदर को 62 एकर जमीन दी है मंदर के लिए जमीन 40 साल की लीस पर दी गई मंदर के निर्माण से इलाके में रोजगार के साधन खुलेंगे इससे मजीन गाउ का नक्षा ही बदल जाएगा मंदर निर्माण से जुड़े लोकों का मानना है कि मजीन में तुरुपती बालाजी मंदर के तयार हो जाने के बाद देश-विदेश से बड़ी संख्या में परेट अकून और तीर से यात्रियों के पहुंचने की उमीद है इससे श्रीमाता वैश्टो देवी की तश पर जमू में भी धार्मिक परेटन को बढ़ावा मिलेगा जमू से शानवास खान के साथ टीम यूस नीशन